नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand स्थापना दिवस, राष्ट्रपति, राज्यपाल और मुख्यमंत्री का शेड्यूल। Jharkhand के लिए 15 नवंबर का दिन सबसे खास होता है। भगवान बिरसा की जयंती के दिन साल 2000 में बिहार से अलग होकर Jharkhand एक अलग राज्य बना था। इस दिन को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। इस मौके पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मंगलवार को भगवान बिरसा की जन्मस्थली खूंटी स्थित उलिहातू में उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण करने आ रही हैं। बता दें, राष्ट्रपति करीब दो घंटे तक Jharkhand में रहेंगी। 15 नवंबर को सुबह आठ बजकर बीस मिनट पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू एयरफोर्स के विशेष विमान से दिल्ली से Ranchi स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पहुंचेंगी। एयरपोर्ट पर गार्ड ऑफ ऑनर के बाद साढ़े आठ बजे एयरफोर्स के एम आई सत्रह चौपर से उड़ान भरकर सुबह आठ बजकर पचास मिनट उलिहातू पहुंचेंगी। बता दें, सुबह नौ बजकर पाँच मिनट से लेकर नौ बजकर पैंतीस मिनट तक भगवान बिरसा मुंडा के गांव में रहेंगी। वहां उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगी। इसके बाद दस बजकर दस मिनट से Ranchi एयरपोर्ट पर लौटकर दस बजकर पंद्रह मिनट पर जबलपुर के लिए रवाना हो जाएंगी। जेएसएससी ने पांच परीक्षाओं की तिथियां घोषित की। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने पांच प्रतियोगिता परीक्षाओं की तिथियां की घोषणा कर दी है। ये सभी परीक्षा इस साल 14 दिसंबर 2022 से लेकर अगले साल 12 फरवरी 2023 तक आयोजित की जाएंगी। आयोग द्वारा घोषित कार्यक्रम के अनुसार Jharkhand सचिवालय आशुलिपिक प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के तहत कौशल जांच परीक्षण 14 दिसंबर 2022 से 16 दिसंबर 2022 तक होगा। वहीं प्लस टू स्कूलों में स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति के लिए परीक्षा 22 दिसंबर 2022 से अगले साल 3 जनवरी 2023 को विभिन्न तिथियों को आयोजित की जाएगी। वहीं Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा अगले साल 21 जनवरी 2023, 22 जनवरी 2023, 28 जनवरी 2023 तथा 29 जनवरी 2023 को आयोजित की जाएगी। वहीं Jharkhand नगरपालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 5 फरवरी तथा Jharkhand तकनीकी विशिष्ट स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा 12 फरवरी को आयोजित की जाएगी। बिरसा मुंडा को नमन करने राष्ट्रपति और cm Hemant पहुंचेंगे खूंटी। भगवान बिरसा मुंडा को नमन करने 15 नवंबर को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन खूंटी के उलिहातू पहुंचेंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मंगलवार 15 नवंबर को दिल्ली से वायुसेना के विमान से सुबह आठ बीस पर Ranchi एयरपोर्ट पहुंचेंगी। वहीं यहां से आठ तीस पर सेना के हेलीकॉप्टर से सीधे खूंटी के उलिहातू गांव जाएंगी। वह उलिहातू स्थित भगवान बिरसा मुंडा के घर पहुंचकर उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगी और उनके वंशजों से मिलेंगी। बता दें, राष्ट्रपति सुबह नौ बजकर पैंतीस मिनट उलिहातू से हेलीकॉप्टर से Ranchi एयरपोर्ट लौटेंगी। यहाँ कुछ देर रुकने के बाद ग्यारह बजकर तीस मिनट पर Ranchi एयरपोर्ट से मध्य प्रदेश के जबलपुर रवाना हो जाएंगी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू Jharkhand स्थापना दिवस समारोह में शामिल नहीं होंगी। रविवार को उनके कार्यक्रम में बदलाव करते हुए दो कार्यक्रम को रद्द किया गया था।
देवघर वासियों को आईएसबीटी का मिलेगा तोहफा। Jharkhand स्थापना दिवस पर देवघर वासियों को इंटर स्टेट बस टर्मिनल समर्पित किया जाएगा। सूबे के राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन Ranchi से ऑनलाइन उद्घाटन करेंगे। देवघर के बागमारा में जुड़को द्वारा 20 एकड़ में 40.14 करोड़ की लागत से अत्याधुनिक इंटर स्टेट बस टर्मिनल का निर्माण किया गया है। वर्ष 2045 की आबादी को ध्यान में रखकर इस टर्मिनल का निर्माण किया गया ताकि स्थानीय लोगों के साथ पर्यटक एवं श्रद्धालुओं को होने वाली परेशानी से छुटकारा मिल सके। बता दें, अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल जुड़को द्वारा 20 एकड़ में 40 करोड़ चौदह लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ की लागत से बनाया गया है। सरायकेला में बीजेपी के लाभार्थी सम्मेलन में शामिल हुए रेल राज्य मंत्री। बीजेपी के लाभार्थी सम्मेलन में शिरकत करने सोमवार को सरायकेला पहुंचे रेल राज्य मंत्री राव साहेब पाटिल दानवे। स्थानीय टाउन हॉल में सम्मेलन को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि केंद्र की मोदी सरकार गरीबों की सरकार है, इसलिए गरीबों के हित के लिए कई योजनाएं चला रही है। रेल राज्य मंत्री ने कहा है कि केंद्र में वर्ष 2014 में जब पहली बार नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार बनी तो सरकार ने पहले गरीबों के हित में योजनाएं चलाने को सोची। इसी कड़ी में आज देश के 125 करोड़ जनसंख्या में 80 करोड़ गरीबों को तीन रुपये चावल और दो रुपये गेहूं मिल रहा है। यह सिर्फ केंद्र सरकार से ही संभव हो रहा है। 22 वर्षों में 20 गुना बढ़ा Jharkhand का बजट, कर्ज भी 14 गुना से अधिक। वित्तीय मोर्चे पर Jharkhand की प्रगति का अनुमान इन 22 वर्षों में पेश बजट के आकलन से स्पष्ट होता है। Jharkhand सरकार के बजट का आकार अलग राज्य के गठन के बाद से अब तक 20 गुना के करीब बढ़ गया है। बता दें, 15 नवंबर 2000 को अलग राज्य बनने के बाद Jharkhand का पहला बजट तत्कालीन वित्त सचिव लक्ष्मी सिंह के नेतृत्व में तैयार हुआ, जिसमें अड़तालीस सौ करोड़ रुपए के करीब का बजट आकार तय हुआ। और बड़ी बात यह रही कि यह मुनाफे का बजट था। सरकार की ओर से सत्तर करोड़ रुपए से अधिक का मुनाफा दिखाया गया था, लेकिन बाद के वर्षों में सरकारों ने विकास कार्यों के लिए बड़े पैमाने पर कर्ज लिए और बजट का आकार भी बढ़ता गया। नतीजा यह रहा है कि अलग राज्य बनने के वक्त जहां Jharkhand पर छप्पन सौ करोड़ रुपए के करीब का कर्ज था, वही यह आंकड़ा वर्तमान में छिहत्तर हजार करोड़ रुपए से अधिक हो गया है। सरकार लॉन्च करेगी स्कूली छात्रों के लिए बड़ी योजनाएं। Jharkhand के सरकारी एवं सहायता प्राप्त स्कूलों में नामांकित इक्कीस पॉइंट नौ चार लाख किशोर किशोरियों की स्वास्थ्य जांच अभियान चलाकर की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग इसके लिए Jharkhand विद्यालय स्वास्थ्य अभियान चलाएगा। विभाग ने रविवार को इसे लेकर संकल्प जारी किया। बता दें, राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर इस अभियान की लॉन्चिंग हो सकती है। Jharkhand विद्यालय स्वास्थ्य अभियान के तहत तीन चरणों में किशोर किशोरियों की स्वास्थ्य जाँच होगी। पहले चरण में 30 नवंबर 2022 तक स्कूल स्तर पर स्वास्थ्य दूतों या शिक्षकों के माध्यम से उनकी जांच होगी। इसमें उन विद्यार्थियों की पहचान की जाएगी जिन्हें चिकित्सकों के माध्यम से जांच की जरूरी है।
अपने परिवार को समय नहीं दे पाते cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राजनीतिक व्यस्तता के कारण परिवार और बच्चों को समय नहीं दे पाते। बाल दिवस पर यूनिसेफ के बाल पत्रकारों से मुलाकात के दौरान उन्होंने कहा है कि 24 में से 20 घंटे काम करता हूं। लोगों को लगता है कि राजनीति में ग्लैमर है, लेकिन उनके मामले में यह एकदम विपरीत है। मुख्यमंत्री ने बाल पत्रकारों के विविध विषयों पर पूछे गए सवालों के जवाब दिए। इस कार्यक्रम में Ranchi जिले के सात प्रखंडों के 20 बाल पत्रकार शामिल हुए। इस मौके पर यूनिसेफ Jharkhand की प्रमुख डॉक्टर कनिका मित्र, यूनिसेफ की संचार विशेषज्ञ आस्था अलंक उपस्थित थी। राज्यपाल के खिलाफ हाई कोर्ट पहुंचे cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खनन लीज आवंटन मामले में भारत चुनाव आयोग के मंतव्य की जानकारी नहीं देने और राज्यपाल रमेश बैस द्वारा दोबारा चुनाव आयोग से मंतव्य मांगे जाने के खिलाफ Jharkhand हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की है। हेमंत सोरेन की ओर से दाखिल याचिका में चुनाव आयोग के मंतव्य पर राज्यपाल के निर्णय लेने पर रोक लगाने की मांग की गई। हेमंत सोरेन की ओर से याचिका दाखिल करने वाले अधिवक्ता पीयूष चित्रेश ने बताया है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपनी याचिका में कहा है कि खदान लीज आवंटन मामले में चुनाव आयोग ने बहुत पहले ही अपना मंतव्य Jharkhand राज्यपाल रमेश बैस को भेज दिया है, लेकिन राज्यपाल ने अभी तक इस पर निर्णय नहीं लिया है। Jharkhand स्थापना दिवस में शामिल होंगे पंद्रह हजार लोग। Jharkhand स्थापना दिवस समारोह के लिए Ranchi के मोराबादी मैदान में चल रही तैयारियों का मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को जायजा लिया। मुख्यमंत्री ने कार्यक्रम स्थल पर चल रहे निर्माण कार्यों को देखा। इस दौरान विभिन्न विभागों के मौजूद पदाधिकारियों को कार्यक्रम के सिलसिले में दिशा निर्देश दिया। कार्यक्रम में अतिथियों के बैठने की व्यवस्था पर पदाधिकारियों द्वारा जानकारी दी गई। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को अधिकारियों ने बताया है कि कार्यक्रम में पंद्रह हजार लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई है। मंगलवार की सुबह दस बजे तक सभी लोग कार्यक्रम स्थल पर पहुंच जाएंगे, जबकि कार्यक्रम की शुरुआत दोपहर साढ़े बारह बजे से होगी। लोगों को मोराबादी मैदान तक लाने के लिए करीब 350 बसों की व्यवस्था भी की गई है। ढीबरा लेकर बीडीओ के पास पहुंचे मजदूर। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी की घोषणा का असर अब दिखने लगा है। पिछले दिनों मरांडी ने ढीबरा को लेकर प्रदर्शन करने की बात खुले मंच से कही थी। दो दिन पूर्व तीसरी में आयोजित भाजपा की जन आक्रोश रैली के दौरान मरांडी ने कहा था कि सरकार से ढीबरा खनन व बिक्री को सरकारी मान्यता दिलाने के लिए आंदोलन करना होगा। रोजी रोजगार के अभाव में परेशान जनता थानसिंह में आयोजित सरकार आपके द्वार में ढीबरा लेकर पहुंचे और अधिकारियों को उनसे ढीबरा खरीदने को विवश करे। इस बीच सोमवार को थानसिंह डीह पंचायत सचिवालय भवन नारोटांड में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार शिविर का आयोजन किया गया था।
टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हार के गम के बीच धोनी ने जीता Jharkhand tennis tournament. T twenty world cup में भले ही टीम इंडिया विजेता न बनी हो, लेकिन टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी एक बार फिर विजेता बनकर उभरे हैं। बता दें, अपनी फिटनेस का दीवाना बना देने वाले माही ने Jharkhand टेनिस टूर्नामेंट की ट्रॉफी जीत ली है। एक तरफ जहां टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा की फिटनेस पर जहां लगातार सवाल उठ रहे हैं, वहीं 40 पार माही ने अपनी फिटनेस से दुनिया को चौंका दिया है। टेनिस ग्राउंड पर भी धोनी की फुर्ती क्रिकेट ग्राउंड पर नजर आने वाले पुरानी महेंद्र सिंह धोनी की कुश्ती और फुर्ती के बराबर ही नजर आई। cm Hemant ने रघुवर सरकार के पांच मंत्रियों के खिलाफ दिया जांच का आदेश। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पूर्व मंत्री अमर कुमार बाउरी, रणधीर कुमार सिंह, डॉक्टर नीरा यादव, लुइस मरांडी एवं नीलकंठ सिंह मुंडा के विरुद्ध प्रत्यानुपातिक धनार्जन की जांच के लिए पीई दर्ज करने का आदेश दिया। रघुवर सरकार के इन सभी पूर्व मंत्रियों के खिलाफ अब एंटी करप्शन ब्यूरो एसीबी कार्रवाई करेगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इन सभी के खिलाफ जांच का आदेश देते हुए पीई दर्ज करने का आदेश दिया है। पूर्व मंत्रियों पर अवैध तरीकों से संपत्ति अर्जित करने का आरोप है। जनजातीय गौरव दिवस के पूर्व संध्या शहीदों को दिया सम्मान। जनजातीय गौरव दिवस के पूर्व संध्या पर वीर शहीदों के सम्मान में सोमवार की शाम को भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा जिला अध्यक्ष संजय मुंडा की अध्यक्षता में नेताजी चौक से शोभा यात्रा निकाली गई। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में पूर्व लोकसभा उपाध्यक्ष कड़िया मुंडा शामिल हुए। उन्होंने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर व दीप प्रज्वलित कर हुए शोभा यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। सरना कोड प्रतिनिधिमंडल का खूंटी में स्वागत। दिल्ली के संविधान क्लब सभागार में हुए विभिन्न राज्यों की प्रतिनिधि सभा तथा जंतर मंतर पर सत्याग्रह सह धरना प्रदर्शन कर राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, जनजातीय मामले के मंत्री, जनगणना महारजिस्ट्रार आदि को सरना धर्म कोड संबंधी ज्ञापन सौंपने वाले खूंटी के 120 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल का खूंटी में राम मुंडा व सुखराम मुंडा की अगुवाई में जोरदार स्वागत किया गया। धन्यवाद।